हेलो गाइस आप सब कैसे हो गाइस यह जो वीडियो यहाँ पर हम बात करेंगे आप अपने रियालमी C1, रियालमी C2, रियालमी C3 किसी भी रियालमी के डिवाइस में आप इंकमिंग कॉल को कैसे बंद कर सकते हैं ओके इनकमिंग जो लोग कॉल करते हैं उनके कॉल को कैसे बंद कर सकते हैं तो आईए फिलाल विना वक्त हुआ ये वीडियो को शुरू करते हैं और शुरू करने से पहले बता दो भाई आप सभी देख रहे हैं फोल टू एपी की यूट्यूब चैनल और मैं हूँ आपके दो अबको चैनल पर आया है से ते हमुआ के सकते हैं उसके बाद आपको जाना हुँ आज़ा है जो अपशन से इसके अंदर guys यहाँ पे जैसे आप click कर दोगे यहाँ पे आपको sim दिखा थे sim 1 या sim 2 कौन से sim से आप करना चाहते हैं यहाँ पे आपका number दिखा रहा है इसी वज़े से मैंने यह height करके रखे हैं आपको choose करना है एक sim जैसे कि मैं यहाँ पर choose कर रहा हूँ sim 1 तो यहाँ पे choose करने बाद कुछ ऐसे इंटरफेस आते हैं रेडिंग सेटिंग और उसके बाद जैसे complete हो जाते हैं अब गाइस मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे किस तरीके से आप incoming जो भी calls आपके phone पे आते हैं वो calls सारे के सारे कैसे अब बत कर सकते हैं तो यहाँ पे रहते reject all incoming calls इसका मतलब यह है अगर आप यह options on कर देते हैं तो अगर आपके phone पे कोई call करता है कोई बंदा तो सारे के सारे call आटोमेटिक कर जाते हैं इंडेट हो जाते हैं ठीके तो यह एक अच्छा option से अगर आप चाहें तो इसको on करके रख सकते हैं अगर आपने यह on कर दिया तो दुबारा इसी तरीके से यहाँ पर आना and ऐसे off कर देना अब गाईस यहाँ पर से अगर आप नीचे की तरफ रहते हैं cancel all restriction इसका मतलब यह है जो भी आपने change किया था जो भी मतलब आपने settings बदला आये थे अगर आपको याद नहीं हो रहे तो आप इस settings पर क्लिक करके सारे के सारे settings पहले जैसे default में कर सकते हैं यह काफी अच्छी बात है आप अगर गलती से भी कर लिया तो यहाँ पर से आप उसको changes कर सकते हैं ठीक है तो आराम से आप यहाँ पर से अपने phone में Realme C1, Realme C2 device में आराम से आप जो हे changes कर सकते हैं incoming call को बन कर सकते हैं आप लोग मुझे बताइए कोई भी धिक्कत हो रहे तो comment करके मैं उस तोर पर वीडियो जरूर बना दूँगा और आईए मिलते हैं अगले वीडियो पर तब तक आप सारे लोग बेहत खुश रहें और जरूर हो सके तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेजी